नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे बेसिकली समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके का म्यूचुअल फंड आपके लिए बेहतर होगा और आपको क्या क्या चीज़ देखना चाहिए, समझना चाहिए। सो, एक बेसिक ओवरऑल वीडियो है, बहुत ही एलिमेंट्री वीडियो है, जिनको म्यूचुअल फंड बहुत सारे अलग अलग टाइप के आपने डेफिनेटली ऐड देखा होगा कि कौन सा लेना है, नहीं लेना है, समझ में नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे मैं अभी ग्रो के माध्यम से इसको चेक कर रहा हूँ। ग्रो पे आप खोल सकते हैं, मतलब कहीं पे भी खोल सकते हैं, डजेंट मैटर। बट ग्रो में मैंने देखा पैसा नहीं लेता है, सस्ते में फ्री में करके देता है, तो आप चेक कर सकते हो। ऑल्दो मैं यूज़ करता हूँ दूसरा प्लेटफॉर्म में ब्रोकर यूज़ करता हूँ अपने ट्रेडिंग मतलब इन्वेस्टिंग के लिए। सो आप अपने तरीके से उसको कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो चीज़ आपको समझना पड़ेगा, एक होता है आपका रेगुलर, एक होता है डायरेक्ट। डायरेक्ट का मतलब होता है कि आप डायरेक्टली कंपनी से परचेज़ कर रहे हो, यानी आपको कंपनी में जाके कंपनी का वेबसाइट में जाके परचेज़ करना है, तो वहाँ पे आपको उसका जो ब्रोकरेज चार्जेस होता है वो नहीं देना पड़ता है। और अगर आप ये जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं, जैसे ये प्लेटफॉर्म हो गया रेगुलर जिसको बोलते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है, आप ब्रोकर के माध्यम से ले रहे हो तो आपको ब्रोकर को एक सर्टेन परसेंटेज देना पड़ता है, एक परसेंट दो परसेंट जो भी है, बट देना पड़ता है, उसमें कोई मतलब नहीं बनता है। ब्रोकर में फ़ायदा ये होता है कि आपका जो भी म्यूचुअल फंड का इन्वेस्टमेंट है वो जैसे आप ज़ेरोधा में खोलते हैं, ग्रो में खोलते हैं, तो एक जगह में सारा कुछ रहता है। पर जब भी आप आ, मतलब इंडिविजुअली जाके ख, मतलब ख़रीदते हैं तो हर एक म्यूचुअल फंड का आपका यूज़र नेम पासवर्ड आपके पास होना पड़ेगा। तो सबसे पहले चलिए हम एक चीज़ समझते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे अलग अलग टाइप के म्यूचुअल फंड होते हैं। अभी आप जैसे देख पा रहे हैं एक हज़ार one thousand seventy three mutual fund है, तो आपको मतलब अब तो पगला जाएंगे ना, क्या है भाई। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि पागल जैसा रिटर्न दे रहा है, सिक्सटी थ्री परसेंट, मतलब इतना भयानक भयानक रिटर्न दे रहा है। आप सोच रहे होंगे कि किसी स्टॉक में पैसा डालें कि इसमें पैसा डालें, क्योंकि इसमें पैसा डालेंगे तो अच्छा रिटर्न आएगा, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट दे रहा है तो मतलब पगला रिटर्न है। बट यहाँ पे आप जैसे देख पा रहे हैं कि very high risk and equity, very high risk equity. तो अभी आपको अगर ये समझ में नहीं आ रहा है कि वेरी हाई रिस्क इक्विटी ये क्या चीज़ होता है, तो यहाँ पे आपको ये समझना पड़ेगा कि ए एम सी का मतलब होता है कि कौन सी कंपनी जो है, सिंपल भाषा में कौन सा कंपनी आपका म्यूचुअल फंड चला रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे कंपनीज है, अलग अलग कंपनीज है। यहाँ पे अलग अलग कैटेगरीज होते हैं। एक होता है debt, equity, hybrid, others and solution oriented. So यहाँ पे आपको तीन चीज़ को समझना पड़ेगा। डेट होता है मतलब आपने किसी को कर्जा दिया है, तो वहाँ पे ऑब्वियसली आपको कम रिटर्न मिलेगा, आप मालिकाना हक नहीं ले रहे हो। इक्विटी का मतलब होता है कि आप कंपनी का मालिकाना हक ले रहे हो, यानी आप शेयर परचेज कर रहे हो। हाइब्रिड का मतलब होता है कि डेट और इक्विटी को मिला के अगर हम करते हैं तो वो हो जाता है हाइब्रिड। अदर सोल्यूशन जो होता है, अदर क्या क्या, ये आपका इंडेक्स फंड है। इंडेक्स फंड में डेफिनेटली आप उसको कंसिडर कर सकते हैं। इंडेक्स फंड मतलब जैसे निफ्टी फिफ्टी हो गया, निफ्टी फिफ्टी का एक एवरेज निकाल के वो हो जाता है इंडेक्स फंड, सिंपल भाषा में। मैं इसका फर्दर और भी मैं इसको बनाऊंगा वीडियोस, अगर आप चाहते हैं डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में हाई हेलो लिख के बोलिएगा, और डेफिनेटली लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर करेंगे नहीं करेंगे doesn't matter, but at least like तो कीजिए। और यहाँ पे रिस्क आप देख पा रहे हैं, फंड साइज देख पा रहे हैं। तो म्यूचुअल फंड जैसे आपको पता है कि ये मतलब सब कोई मिलके पैसा जमा कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा जितने भी आपको हाई रिटर्न दे रहे हैं ये आपका इक्विटी बेस्ड होता है। इक्विटी बेस्ड मतलब ये शेयर मार्केट से अपना जो है जो कंपनी का शेयर परचेस करते हैं, मतलब जो पैसा आप इनको दे रहे हो ये वो पैसा लेके आपका दूसरे कंपनीज का जो है शेयर परचेस कर रहे हैं। और यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं कि इनका फंड साइज है सोलह सौ करोड़, इनके पास है सोलह सौ करोड़ इन्होंने इन्वेस्ट किया है।
और S I P seventy two percent है, वन टाइम मतलब लमसम मैंने पैसा डाल दिया, ख़त्म। सो आप देख पाएंगे तो उनका जो है <clears throat> कौन कौन से कंपनी में उसका होल्डिंग आप देख पाओगे, कितना परसेंट होल्डिंग है। तो यहाँ पे इसका सिक्स परसेंट जो है वो I T C में है, अरविंद में है, इंडिया बुल्स में है, लिंडे में है, लिंडे बहुत अच्छा रिटर्न्स दे रहा है, H H H F C L में है, कम्युनिकेशन है, इंडिया सीमेंट्स में है, इंडिया सीमेंट्स जैसे आप जानते हैं कि चेन्नई सुपर किंग्स का जो ओनर है, टी वी एटीन जो अंबानी का कंपनी है, जस्ट डायल है, जी एम एम फॉडलर है, जी एम एम फॉडलर भी आपका ग्लास लाइनिंग बनाते हैं, जो भी आपका प्रोसेसिंग होता है फार्मास्यूटिकल में ज़्यादा यूज़ होता है। So this is also a very niche company. तो उनका जो है टू पॉइंट फोर परसेंट यहाँ पे उन्होंने इन्वेस्ट किया है। वेदांता है, Vedanta is one of the company जो मतलब डेट पे चलता है, एक मतलब <laughs> डेट पे चलता है, आपको मैं बाद में एक दिन बोलूँगा। सो uh, ये यहाँ पे एस आई एस जो है वो सर्विसेज मतलब जो ए टी एम में पैसा जमा करते हैं सिक्योरिटी कंपनी में, आपने डेफिनेटली देखा होगा ए टी एम में पैसा डालते हैं तो एस आई एस लिखा हुआ रहता है। So it is a security company. Praj Industries जो है अल्कोहल बनाती है, अल्कोहल बनाने का जो है सेटअप बनाती है। तो अलग अलग तरीके के इन्होंने <clears throat> इन्वेस्टमेंट दिया है। सो, अभी यहाँ पे आप जैसे देख पा रहे हैं कितने सारे कंपनीज में इन्होंने इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है और वहाँ से इनका जो रिटर्न आ रहा है वही आपका जो है ग्रोथ दे रहा है और वहाँ से आपको पैसा मिल रहा है, मतलब आपका कैपिटल ग्रोथ हो रहा है। सो डेफिनेटली ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि वेरी हाई रिस्क का मतलब आज अगर सिक्सटी थ्री परसेंट आपको ग्रोथ दे रहा है, कल अगर शेयर मार्केट बैठ जाता है, सो ये इन लोगों का कुछ नहीं जाएगा। जो फंड मैनेजर कंपनी है they are not going to take the responsibility, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाता है because you are buying. So ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। सो इसलिए <clears throat> आपका जो रिस्क एपेटाइट है आपको हमेशा अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से करना है। अगर आप एकदम नए हैं मार्केट में, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आप अगर सोचते हैं कि मैं इस कंपनी में अगर पैसा डाल देता हूँ मेरा पैसा मतलब <clears throat> सिक्सटी परसेंट रिटर्न देगा, दैट इज़ एब्सोल्युटली रॉन्ग. अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है, शेयर मार्केट कुछ समझ में नहीं आता है, आपको stock market म्यूचुअल फंड कुछ समझ में नहीं आता है, आप आंख बंद करके हाइब्रिड में आप फोकस कर सकते हो। अगर आपको एक एवरेज रिटर्न चाहिए, एवरेज रिटर्न मतलब ट्वेंटी परसेंट फिफ्टीन परसेंट, ये अगर आपको एवरेज रिटर्न दे रहा है। मैं यहाँ पे एक साल का रिटर्न, मैं यहाँ पे I will not care about एक साल का रिटर्न, because जब भी मैं म्यूचुअल फंड में डालूंगा तो मैं उसका पास्ट हिस्ट्री देखूंगा। पास्ट हिस्ट्री यहाँ पे देखा आपको देखने को मिल रहा है ट्वेंटी परसेंट फिफ्टीन परसेंट यही आपको मिलने वाला है हाइब्रिड में, but it is much safer. सबसे सेफर क्या होता है? डेट होता है। डेट में आप जैसे देख पा रहे हो आपको बैंक जैसा ही देगा, बैंक में जैसा देता है एक साल में तीन परसेंट, बैंक से भी कम, मतलब आपका यहाँ पे कैपिटल इरोजन होता है। सो अनलेस एंड अनटिल आप एकदम रिस्क अवर्सिव हो तो उसके लिए आप इसमें जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे कुछ टैक्स बेनिफिट मिलते हैं। और अगर आप बहुत भयानक रिस्क लेना चाहते हो, रिस्क मतलब थोड़ा सा आपको बेसिक नॉलेज है, आप डायरेक्टली स्टॉक नहीं परचेज करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको इक्विटी में जाना चाहिए। रैंडमली मत जाओ, आप ऐसे मतलब धम धड़ाका खरीदोगे, फंसोगे, फिर बोलोगे मेरा पैसा डूब गया, फिर आप बोलोगे नहीं मैं, मैं stock market में पैसा नहीं बनाना है, because everyone can make money in stock market. मैं घर बैठे पैसा कमा सकता हूँ, आप भी घर बैठे पैसा कमा सकते हैं, doesn't really matter where you are. अगर आपके पास इंटरनेट है और अगर आपके पास थोड़ा सा नॉलेज है, थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करेंगे, थोड़ा सा नॉलेज इन्वेस्ट करेंगे, तो डेफिनेटली आप आराम से पैसा कमा सकते हो, कोई इशू नहीं है। और ये कंपनीज आपके लिए पैसा कमा के देती है, बट थोड़ा सा आपको दिमाग लगा के यहाँ पे इन्वेस्ट करना पड़ता है। बैटिंग मत कीजिए, गैम्बलिंग मत कीजिए, and this is how it works. So मैं एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, एक मोर ऑफ ओवरव्यू मैं आपके लिए बनाऊंगा जहाँ पे मैं कवर करूंगा सारा चीज़। So thank you for watching this video, I hope this video was useful. अगर कोई भी फीडबैक है, कोई भी कमेंट है, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को। Thank you for watching this video.